हेलो फ्रेंड, मैं Lingaraj Patel, मेरा चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज मैं आप सबके लिए और एक नया रेसिपी लेके आया हूँ। दोस्तों, आज हम बनाएंगे nariyal ka icecream, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। बचपन में जब गर्मी का मौसम में बाहर रोड पे ठन ठन घंटी की आवाज़ बजती थी और हम लोग दौड़ दौड़ के जाके Icecream लेके आते थे, उस पल को भला कौन भूल सकता है। दोस्तों, बचपन में यही nariyal ka icecream खाते खाते आज हम इतने बड़े हो गए हैं। आज मैं बचपन में खाया हुआ वही nariyal ka icecream का रेसिपी लेके आया हूँ। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज का नारियल लिया है और इसका छिलका को छील लिया है। अब हम एक लोहा का हथौड़ी लेके नारियल को सबसे पहले तोड़ लेंगे और नारियल को तोड़ने के बाद इसका जो पानी है इसको हम एक छोटा कटोरी में निकाल लेंगे। ये नारियल पानी को हमें फेंकना नहीं है, हम इसको आगे यूज करेंगे। और ये देखिए दोस्तों, हमने नारियल को अच्छी तरह से तोड़ लिया है। अभी हम इसका ऊपर का जो छिलका है इसको भी छील लेंगे और ये देखिए, इसको हम बाद में यूज करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने नारियल का जो सख्त हिस्सा रहता है उसको छील के निकाल दिया है और इसका ऊपर का जो ब्राउन कलर का पतला पतला छिलका है इसको भी छील लिया। ये देखिए, आप देख सकते हैं। चलिए मैं आपको एक टुकड़ा नारियल का छील के भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह हमें इसका ऊपर का ब्राउन वाला छिलका को छील लेना है और इसको छोटा-छोटा करके काट लेना है। ये देखिए, हमने सारे नारियल को छोटा-छोटा करके काट लिया है और इसको अच्छी तरह से दो बार वॉश भी कर लिया है। ये देखिए, हमें बिल्कुल इसी साइज में इसको काटना है ताकि हमें इसको पीसने में इजी हो। अभी हम लेंगे एक मिक्सी और मिक्सी में सारा काटा हुआ नारियल को डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से पीस लेंगे। लेकिन याद रखें दोस्तों, इसको पीसने के टाइम इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है। और ये देखिए, हमने इसको अच्छी तरह से दरदरा करके पीस लिया है। अब हम इसमें से थोड़ा सा नारियल को निकाल के एक दूसरे प्लेट में अलग कर लेंगे। ये देखिए, इसको हम बाद में यूज करेंगे। और जो बाकी बचा नारियल है इसमें हम दूध डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो चलिए हम इसमें दूध डालते हैं। ये देखिए, मैंने दूध को पहले ही उबाल के रख दिया था। ये देखिए, इसमें कितना सारा मलाई जम गया है। मैंने दूध को गर्म करके फ्रिज में ठंडा कर लिया था और उसी दूध को हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। लेकिन इससे पहले हम इसमें डालेंगे दो चम्मच चीनी और ऊपर से डालेंगे चार पांच इलायची। ये देखिए, हमने इलायची का छिलका को निकाल दिया है, बस उसका बीज को ही लेना है।
और इसमें डालेंगे थोड़ा सा अमूल का पाउडर और अमूल का पाउडर को भी इसमें डाल देंगे। और इन सबको डालने के बाद इसमें ऐड करेंगे नारियल का पानी जो हमने बचा के रखा था, इसको भी डाल देंगे और इसको डालने के बाद इसको पीस लेंगे। और ये देखिए दोस्तों, अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा आया है, आप देख सकते हैं। अभी हम इसमें ऐड करेंगे नारियल, जिसको हमने पहले थोड़ा सा बचा के रखा था। ये देखिए मैंने इसमें इसको डाल दिया है और इसको डालने के बाद इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अभी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब चलते हैं हमारा नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अभी हम लेंगे Icecream बनाने का छाछ। और छाछ में सबसे पहले डालेंगे नारियल, जो हमने थोड़ा सा बचा के रखा था, ये उसमें से है। ये देखिए मैंने इसमें डाल दिया है। और इन सबको डालने के बाद अब हम इसका ऊपर थोड़ा थोड़ा करके हमारा मिक्सचर को डालते जाएंगे और एक एक करके सब में इसको डाल देंगे। और ये देखिए हमने एक एक करके सब में इसको डाल दिया है, आप देख सकते हैं। और सब में इसको डालने के बाद इसका ऊपर का जो ढक्कन है इसको लगा देंगे। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह हमें सारे ऊपर का ढक्कन को बंद कर देना है। और इसको बंद करने के बाद इसको हम फ्रिज में डाल देंगे। हमारा थोड़ा सा मिक्सचर बच गया है, अभी हम उसको एक दूसरे जगह में जमाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये है चाय पीने का ग्लास। ये आपको कहीं भी एकदम आसानी से मिल जाएगा। ये मेरे घर में थोड़ा सा बचा हुआ था। अभी हम इसमें भी थोड़ा सा नारियल डाल देंगे। इसमें नारियल को डालने के बाद इसमें भी बचा हुआ मिक्सचर को थोड़ा थोड़ा करके सब में डाल देंगे। अगर आपके पास ये चाय पीने वाला ग्लास नहीं है तो आप कोई भी ग्लास में इसको डाल के जमा सकते हैं। और ये देखिए हमने सब में इसको डाल दिया है। अब हम इसका ऊपर एक एक Icecream का स्टिक को लगा देंगे और लगाने के बाद इन सबको लेके फ्रीजर में डाल देंगे। ये देखिए अब फ्रीजर में हमने इसको डाल दिया है। इन सबको फ्रीजर में डालने के बाद 24 घंटा बाद हम इसको चेक करेंगे। 24 आवर्स हो गया है। चलिए अब हम इसको चेक करते हैं। ये देखिए अभी अच्छी तरह से जम गया है, आप देख सकते हैं। अभी हम एक एक करके सबको निकालेंगे। हमने एक कटोरी में थोड़ा सा पानी लिया है। अब पानी में इसको अच्छी तरह से डुबो देंगे और इसको निकाल लेंगे। ये देखिए हमारा नारियल का Icecream बन के रेडी हो गया है। अभी हम एक एक करके सारा Icecream को इसमें से निकाल लेंगे। ये बहुत ही इजीली निकल जाता है। आपको जितना खाना है आप उतना ही निकालें, बाकी को आप रख के बाद में भी खा सकते हैं। चलिए मैं आपको जो हमने कप में जमाया था उसको भी निकाल के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये भी बहुत ही अच्छी तरह से जमा है, आप देख सकते हैं। मेरे को फ़ोटो खींचना था, इसलिए मैंने सारे Icecream को निकाल दिया है। और ये देखिए दोस्तों, हमारा नारियल का टेस्टी टेस्टी Icecream बन के रेडी हो गया है। अभी आप इसको बैठ के आराम से खा सकते हैं और गर्मी का मज़ा ले सकते हैं। दोस्तों, आज का मेरा नारियल का यानी कि coconut का Icecream आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं हमारा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video friend.